Hello everyone, welcome to Splendid Moms. Previous video में हमने इंग्लिश वोकैबुलरी की इंपॉर्टेंस समझी थी। इंग्लिश वोकैबुलरी या इंग्लिश वर्ड्स अगर बच्चे को नहीं आते तो बच्चे रुक रुक के बात करेंगे, जैसे कि दैट डे, दैट डे क्या हुआ पता है, इस तरह से वो अपनी मदर टंग भी इंक्लूड कर देंगे इंग्लिश सेंटेंस में। सो इंग्लिश के वर्ड्स जितने बच्चे को सीखने को मिलेंगे, जितना एक्सपोजर उनको मिलेगा, उतना अच्छा वो बात करेंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ इंग्लिश वर्ड्स, बहुत ब्यूटीफुल वर्ड्स जो आप यूज करना जरूर पसंद करेंगे अपने रूटीन में। सो, इन ब्यूटीफुल वर्ड्स को शेयर करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है, जरूर अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करें, बहुत सारा शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें। सो, ये रहे वो वर्ड्स। अगर आपको याद है तो मैंने कहा था ये ब्यूटीफुल वर्ड्स है। ब्यूटीफुल मैंने इसीलिए कहा था कि अगर आप गौर करें तो ये सारे वर्ड्स में एक बात बहुत खास है, वो है कि हर वर्ड में आपको एक प्रीफिक्स नजर आएगा। प्रीफिक्स मतलब वर्ड के आगे कुछ और वर्ड ऐड करना सो दैट उसका मीनिंग चेंज हो जाए। जैसे कि मैंने स्लीप को यहाँ पे ओवर ऐड किया है, टेस्ट पे प्री मैंने ऐड किया है, एबल पे अन मैंने ऐड किया है, ओबे पर डिस ऐड किया हुआ है, एंड बिहेव पे मिस और राइट पे री। तो ये जो आप वर्ड्स यहाँ पे देख रहे हैं, over, pre, un, dis, mis या री, ये सारे प्रीफिक्सेस कहलाते हैं और जो वर्ड के साथ वो ऐड किया जाता है उसका मीनिंग वो चेंज कर देते हैं। कैसे चेंज करते हैं ये अभी मैं शेयर करूंगी। इन Prefix words का अगर आपको मीनिंग पता होना तो बहुत सारे वर्ड्स के साथ इनको आप ऐड कर सकते हैं और उन वर्ड्स को यूज कर सकते हैं अपने रूटीन में और सेंटेंस को बहुत ब्यूटीफुली बोल सकते हैं। जैसे कि अगर आपका बच्चा बहुत ज्यादा सो रहा है तो हम कहेंगे डोंट स्लीप मोर, तो इंस्टेड ऑफ टेलिंग मोर आप कह सकते हो डोंट oversleep. या फिर अगर आपका बच्चा बात नहीं सुन रहा है तो हम कहेंगे you are not obeying your father, इस तरह का स्टेटमेंट हम देते हैं। तो आप डोंट डिसओबे योर फादर, इस तरह से वर्ड्स इंक्लूड कर सकते हैं। बहुत ब्यूटीफुली आप सेंटेंस बनाकर बोल सकते हैं और बच्चे को सिखा सकते हैं। तो आइए देखते हैं meanings of this prefix words. Over, over का मतलब होता है टू मच, यानी बहुत ज्यादा, टू मच। जैसे मैंने कहा oversleep यानी ज्यादा सोना, oversleep. प्री, प्री मतलब होता है बिफोर, यानी कुछ करने से पहले। सो pretest यानी टेस्ट से पहले अगर आपको कुछ और लिखाना है तो आप यूज कर सकती है pretest. अन, अन का मतलब होता है नॉट। सो अन तब यूज किया जाता है जब आपको कोई स्टेटमेंट नेगेटिव में बोलना होता है या फिर रिवर्स में बोलना होता है। जैसे कि unable, I am able to understand, I am unable to understand, इस तरह से। डिस, डिस का मतलब होता है ऑपोजिट ऑफ। अगर ऑपोजिट में बोलना है तो हम डिस का यूज करते हैं। जैसे कि मैंने एग्जाम्पल दिया था डिसओबे, ओबे करना और डिसओबे करना, इस तरह से। मिस, मिस का मतलब होता है रॉन्ग।
रॉन्ग मतलब किसी काम को रॉन्ग करना, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मिसबिहेव मैंने एग्जाम्पल लिखा है। बिहेव योर सेल्फ कहते हैं हम, या फिर you did not behave well हम कहते हैं। तो हम कह सकते हैं why did you misbehave, तुमने रॉन्गली बिहेव क्यों किया, तो ये होता है मिसबिहेव। नेक्स्ट प्रीफिक्स है री। री का मतलब होता है अगेन, दोबारा करना। तो दोबारा करना मतलब री राइट इट, हम कहते हैं दोबारा लिखो, फिर से लिखो, तो इसके लिए इंग्लिश में हम कहते हैं राइट इट अगेन। तो राइट इट अगेन के बजाय आप री राइट इट यूज कर सकते हैं। री राइट इट मतलब दोबारा करना। सो, है ना ये कुछ beautiful vocabulary, beautiful English words जो आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड कर सकती हैं, स्पेशली बच्चों के साथ। डोंट oversleep या फिर unable to understand, don't disobey, don't misbehave, rewrite it, दोबारा लिखो। ये सारी कॉमन वोकेबलरी है जो हम जनरली यूज नहीं करते, बट आप इनको जरूर अपने रूटीन में, अपने इंग्लिश लैंग्वेज में इंक्लूड करिए और बच्चों को ब्यूटीफुल सेंटेंसेस बोलना सिखाइए। आइए देखते हैं कुछ और examples using prefixes. So over related words, oversleep, over acting, over work. Over acting हम कभी कभी यूज करते हैं बच्चों के लिए। ओवर वर्क, अगर ज्यादा वर्क कर रहे हैं तो डोंट ओवर वर्क हम कह सकते हैं। प्री राइट, लिखने से पहले, जैसे कि प्री राइटिंग लाइंस होती हैं, pre write, pretest, pre historic, generally ये वर्ड सोशल में यूज किया जाता है, प्री हिस्टोरिक एज, इस तरह से। प्रीपेड, इस वर्ड को हम अपने फोन के साथ ज्यादा यूज करते हैं, प्रीपेड, पोस्टपेड, इस तरह से। Then unrelated words, unable, unlike, unhappy, unlock, unaware, unusual, या misunderstood, मिसबिहेव, मिसहर्ड, मिसप्लेस। इसी तरह से reapply, reheat, rewrite, revisit, replay, disable, discontinue, disobey, disappear and disconnect. जिस वर्ड को हम ये प्रीफिक्स ऐड कर रहे हैं उसको हम root वर्ड कहते हैं और root words को हम प्रीफिक्स ऐड करते हैं सो दैट उसका मीनिंग चेंज हो जाए। तो ये थे कुछ एग्जाम्पल्स, डेली इनको जरूर अपने रूटीन में इंक्लूड करिए। आइए देखते हैं कुछ कॉमन सेंटेंसेस जो आप बच्चों के साथ यूज कर सकते हैं using this prefix words. So सबसे पहले है मिस रिलेटेड वर्ड्स की सेंटेंसेस, यू मिस हर्ड इट, यानी अगर आपने कुछ कहा है और उन्होंने गलत सुना है तो आप कहेंगे यू मिस हर्ड इट, यानी गलत सुना है। यू misunderstood इट. इसी तरह से अगर आपने कुछ समझाया है और उन्होंने गलत समझाया है उसको, जैसे कि आप बच्चे को कोई मैथ की प्रॉब्लम समझा रहे हैं और उसको गलत अ, समझ में आया है, उसने रॉन्गली उसको सॉल्व किया है, तो आप कह सकते हैं you misunderstood it. Why did you misplace it. बच्चा कभी कोई चीज कहीं रखकर भूल जाता है, उसको घुमा देता है उसके टॉय को, तो आप ये यूज कर सकते हैं misplace. Why did you misplace it. Do not misbehave, ये हम बच्चों के साथ जनरली यूज करते हैं।
Do not misbehave. Reapply the ointment. Related words. Reapply the ointments, दोबारा ऑइंटमेंट को लगाओ। रीराइट द आंसर, दोबारा आंसर लिखो। I am reheating the food, मैं खाना दोबारा गर्म कर रही हूँ, तो I am reheating the food. Please replay the song, song को दोबारा लगाओ, replay, please replay the song. Where did you disappear, कहाँ गायब हो गए थे? Where did you disappear. Why did you disobey, इसी तरह से disobey. The phone is disabled, यानी फोन पहले काम कर रहा था, अभी वो काम नहीं कर रहा है तो डिसेबल हो गया है। The phone is disabled. She continued, sorry, she discontinued her studies, यानी उसने अपनी पढ़ाई रोक दी, उसने कंटिन्यू नहीं की, discontinue. Disconnect the wire, wire को निकाल दो, कनेक्शन से हटा दो, so disconnect the wire. I am unable to walk, मैं चल नहीं पा रही हूँ, unable, I am able to walk, I am unable to walk, मैं चल नहीं पा रही हूँ। Why are you unhappy, इसी तरह से please unlock the door, unlock the door, हम जनरली कहते हैं open the door, open the door, इससे अच्छा है आप कहिए please unlock the door. I am unaware of it, unaware मुझे नहीं पता था ये, I am, sorry ये एम है यहाँ पर, I am unaware of it. So ये थी कुछ सिंपल सेंटेंसेस, डेली आप इनको यूज कर सकते हैं और ब्यूटीफुल सेंटेंसेस बच्चों को कहना सिखा सकते हैं। ये थी कुछ very beautiful words using prefixes, English vocabulary, जो आप जरूर यूज करिए अपने रूटीन में और बच्चे को इन वर्ड्स को यूज करना सिखाइए। क्या है ना, कितनी अच्छी वोकेबलरी बच्चे बोलेंगे उतना इम्प्रेस वो आगे वाले को कर पाएंगे और अच्छी इंग्लिश कौन बोलना नहीं चाहेगा। सो, ये था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। वीडियो हेल्पफुल लगा तो जरूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें। Happy parenting from Splendid Moms.
Happy parenting from Splendid Moms. Give us a thumbs up if you like the video, subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.